अम्दवाद मा सी प्लेन नी थै रही छे तड़ा मार तैयार्यों रिवर फ्रेंट मा फ्लोटिंग जेटी तर्ती मुगाई छे ब्रिज पर फायर सहित नी टीमोए हाध धरी छे कामगीरी अम्दवाध्योई टुंग समय मा हवे आ सी प्लेन नी सुविधा नो लाब मर्शे सी प्लेन ने कारणे कनेक्टिविटी अने प्रवासन क्षेत्रेपाण फायदो थाशे एक जेटी नी 9 मीटर पहडाई 24 मीटर लंबाई अने बधी जेटी नू टोटल वजन 102 टन छे जी प्लेन ने लए अतियारे तैयारियो चाली रही चे होटर एरोड्राम बनवानू छे औने जेटी आवी पोची छे अतियारे जेटी ने पाणी मा रिवरफंट मा उतरवा माटे नी जे काम गीरी चे ते चाली रही चे अतियारे जेटी ने उतरवा मावी रही हो चे साथे साथे फायर नी पन टीम आहीं उपस्थी चे आने मरीं टेक इंडिया कंपनी छे जेमने आखो प्रोजेक्ट सो प्रमावी हो चे तो त्यारे तेमना आपनी साथे जे मैनेजिंग डिरिक्टर गोउतम सर बताए कि अभी ये प्रोजेक्ट किस तरह साब पूरा करेंगे इसको हम अभी हम 6 अपने पंटून यूनिट लेके आएं एक यूनिट 18 टन बजन है यह 12 मीटर लंबा और 3 मीटर चोड़ा है यह कॉंक्रीट का बनावा पर यह स्पेशल कॉंक्रीट है जो पानी में तैरता है इसको हम पानी अफ़ाल है वहां के पास टौ रहे होना से हम बोड खीच कर आएंगे और इसको लेकर हम से यहमारा आंकर करेंगे जो पानी में इसको हम एंक जगाएं और दो दिन का काम हमारा काम बइलिन कर सकते हैं हमारा काम खाली पानी का काम है वो हम फड़ा फट कर देंगे त्यान रखना पड़ता है क्या चैलेंज और ध्यान यह देखना है कि किसी को इंजरी नहीं हो हुआ हमारे पॉंटून ठीक से हो कहीं फसना जाए पानी में करेंट हो तो बहना जाए तो यह सब चीजे देखते हुए हम काम करते हैं हमारा experience काफी जगए पर हमने यह काम किया हुआ है तो यह खासका निया technology इंडिया में पर इंडिया बनाते हमी कंपनी जो कॉंक्रीड यह पंटून की बनाते के ऐसे चीज है कंक्रीड के ने अब बसके घजाता है बहुत मच्झबूट है और इसका कभी जैसे स्टील का कोई जहाज हो या पंटून हो उसको उसमें रस्ट लग जाता है उसको मेंटेन करना पड़ता है हर साल उतार के उसको पेंट करना पड़ता है हमारे पंटून सिस्टम में यह कोई मेंटेनेंस नहीं है कि कॉंक्रीट का बनावा है यह अभी बिल्कुल नया टेकनोलोजी है दो तीन साल से हम दो तीन प्रोजेक्ट कर रहे हैं एक हमारा कोचिन में वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट है बहुत बड़ा है पूरा कोचिन का इलाइके में हमारा करीब 40 जेटी हम ऐसे बना रहे हैं फ्लोटिंग कॉंक्रिट का इसके बिल्कुल सब्सक्राइश तुदीमा तमाम जे काम चे पूर्ण करीदेवा माउसे अने सी प्लेन नेले त्यारे तैयार है योचे त्ये चाली रही छे साथे आस खुबज हाई टेकनोलोजी साथे साबर मती जे वोटर एरोड्राम चे ते बनी रही हुचे के मेरा में सागर रजबारी साथे विबुपा टैलников जे टिन गुजरादी हम दावाद साबर मती नदी कीमा त्यारे जेटी ने चे ते उतारवा मावी रही रही चे रिवर्फंट का त्यारे काम चाली रही चे त्यारे फायर नी टीम चे ते पना काम मा जोड़ाई चे त्यारे आपड़ी साथे बात करी शूँ आपड़ी साथे जोड़ाई गया चे फायर ची उतारा ही रही जे, वोते फ्लोटिंग जे, फ्लोटिंग रही शके जेवी, पन्तु आ कामगीरी दर्मियान उपर 5-7-10-10 काम करता है जे, एमाधी कोई अकस्मात ना दा, कोई डूबी ना जा, एने माटे आपड़ी तरवयानी टीम जे रेस्क्यू करवा माटे जे, एह हाजर से, वता जेटी ने जारा लाई जवी पड़ से, तो इन थी लगभग 2 किलमेटर जेटलो दूर लाई जवी पड़ से, तो एने माटे पन 2 बोट जोई से, जे आपड़े उतारी से, जे मधा दूरूप था शे, अका से प्लेन ना प्रोजेक्ट माँ फायर नी सु कामगीरी फायर नी कामगीरी शरुवात मा रह से, जान सुधी यह लगभगाना पोता नी बोट फायर फायर फायटिंग माटे नी रेस्क्यू माटे नी नथी आवी जथी, त्यां सुधी आपड़े बोट ने पेट्रोलिंग कर से, जारे प्लेन उडवानू है के लेंड थावानू है तो एमा कईक भी बनाव बने तो आपने रेस्क्यू करी शक्वाज हुए और फायर थाए तो फायर फायर फायटिंग करी शक्वाज हुए के मेरे मेर सागर्राबारी साथे वीपुपा टेल नियुचेटिन गुजराती अंदावन वाथ हवी गिर सुमनात मा वर्सादनी गिर सुमनात पंथक मा आठाव